Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे घूस लेना पुलिस वालों को शोभा नहीं देता, अपने पेरेंट्स से बहस करना मुझे शोभा नहीं देता, किसी से बदतमीजी करना तुम्हें शोभा नहीं देता, एक दूसरे से झगड़ना उन दोनों को शोभा नहीं देता। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम बिफिट वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है अप्रोप्रिएट या फिर प्रॉपर। हिंदी में इसका सेंस शोभा देने से होता है। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले it doesn't befit यानी कि it does not befit आता है, जिसका मतलब होता है शोभा नहीं देता। इसके बाद नाउन या प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. इसके बाद टू आता है, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। घूस लेना पुलिस वालों को शोभा नहीं देता। It doesn't befit the police to take bribe. It doesn't befit the police to take bribe. अपने पेरेंट्स से बहस करना मुझे शोभा नहीं देता। It doesn't befit me to argue with my parents. It doesn't befit me to argue with my parents. किसी से बदतमीजी करना तुम्हें शोभा नहीं देता। It doesn't befit you to misbehave with anyone. It doesn't befit you to misbehave with anyone. एक दूसरे से झगड़ना उन दोनों को शोभा नहीं देता। It doesn't befit both of them to fight with each other. It doesn't befit both of them to fight with each other. अपने बड़ों को आदेश देना हमें शोभा नहीं देता। It doesn't befit us to order our elders. It doesn't befit us to order our elders. अपने दोस्तों को धोखा देना उसे शोभा नहीं देता। It doesn't befit him to betray his friends. It doesn't befit him to betray his friends. हार मानना हमें शोभा नहीं देता। It doesn't befit us to quit या फिर it doesn't befit us to accept defeat. अब एक सेंटेंस आपके लिए, अपने भाई से झूठ बोलना तुम्हें शोभा नहीं देता। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।